हेलो गाइस, नमस्कार, मैं संदीप कुमार शुक्ला स्वागत करता हूं आपका sandeep sir gk में। क्लास स्टार्ट करते हैं, बेहतरीन क्लास, शानदार क्लास, बेहतरीन टॉपिक, शानदार टॉपिक, इंपॉर्टेंट बुक्स, महत्वपूर्ण बुक्स हम देखने वाले हैं जो पिछले पाँच या दस सालों के अंतर्गत या अभी हाल ही में लिखी गई हैं। कम से कम चालीस से पचास बुक्स के नाम बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, क्लास स्टार्ट करूं उसके पहले मैं आपको बता दूं कि बेसिक टू एडवांस वाला जो बैच है वो हमारा स्टार्ट हो चुका है। अगर आपने अभी तक उसमें एडमिशन नहीं लिया है तो फटाक से एडमिशन ले लीजिए। आपको पता है कि ये जो बेसिक टू एडवांस वाला बैच है वो एक बार आपको पढ़ना है, एक बार जीके पढ़ना है, बहुत ही शानदार तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से जीके पढ़ना है। और एक बार आपने इस बैच में एडमिशन ले लिया उसके बाद दोबारा जीके पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस बात की गारंटी मैं देता हूँ इस बैच में एडमिशन लेने के बाद। ठीक है, नाइन फाइव जीरो फीस है, बेहतरीन कम फीस रखी गई है। अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है तो triple eight two seven three two six five zero number पर कॉल करके आप इस बैच में एडमिशन ले सकते हैं। स्टार्ट करते हैं क्लास को, शुरू करते हैं क्लास को। सबसे पहली किताब का नाम है playing it my way. Playing it my way ये किताब है सचिन तेंदुलकर की, भारत रत्न सचिन तेंदुलकर। दूसरी किताब है हाफ गर्लफ्रेंड। जो हाफ गर्लफ्रेंड है ये किताब किसकी है? ये किताब है आ, हिंदुस्तान का वो युवा जिसको लगता है कि वो पढ़ा लिखा है बहुत ज़्यादा वाला, लेकिन एक्चुअली वो बेचारा पढ़ा लिखा नहीं होता है। वो अपने आप को किताबें जब बोलते हैं कि किताबें पढ़ने से नॉलेज बढ़ता है, तो बेचारा चेतन भगत पढ़ के उसको लगता है कि मैं इंटेलेक्चुअल हो चुका हूँ, मैं बहुत ज़्यादा भयंकर वाला नॉलेज हो चुका है, है ना। तो हाफ गर्लफ्रेंड चेतन भगत की किताब है। और चेतन भगत की और भी किताबें हैं जैसे कि five point someone, one night, the call centre, the three mistake of my life, two states, revolution twenty twenty, what young India wants, half girlfriend, making India awesome, one Indian girl, the girl in room one zero five. ये सारी की सारी किताबें चेतन भगत की हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट अगला आता है by guide to private equity. ये किताब है नेहा भुवानिया की, नाम आपने सुना होगा। अगर आप वर्तमान जिंदगी में जी रहे हैं तो आपने नेहा भुवानिया का नाम जरूर सुना होगा। उनकी किताब है by guide to private equity. अगली किताब है birth of cinema, Gopal Krishna ji की किताब, बड़ी शानदार किताब है, हालांकि मैंने पढ़ा नहीं है लेकिन इसके रिव्यू मैंने पढ़ा था, बोला था काफी अच्छी किताब थी बर्थ ऑफ सिनेमा। अगली किताब आती है a bunch of old letters, Pandit Jawaharlal Nehru, the discovery of India, Pandit Jawaharlal Nehru, glimpse of world history, Pandit Jawaharlal Nehru, and autobiography toward freedom, Pandit Jawaharlal Nehru. ये सारी किताबें पंडित जवाहरलाल नेहरू की हैं, इसमें से किताब पढ़िएगा। मैं इस कारण से नहीं बोला कि ये कांग्रेस से बीजेपी के हैं, मैं इस कारण से बोला कि ये सारी किताबें कभी मौका अभी नहीं, एक बार एक बार एग्जाम में सिलेक्शन हो जाए, जब सिलेक्शन हो जाए तो किताबें पढ़िएगा और फिर आप देखिएगा आपके अंदर चेंजेस क्या आते हैं। अगली किताब आती है भाई साहब चौधरी चरण सिंह साहब की किताब है, इकोनॉमिक नाइटमेयर ऑफ इंडिया, कमाल के नेता थे। एक स्टोरी है, एक स्टोरी यह है कि एक बार एक थाने में एक आदमी पहुंच गए थे, बिल्कुल गंदी सी धोती पहने हुए, गंदी सी वाइट कलर की धोती थी, उसमें दो तीन छेद थे और एक बहुत ही गंदा सा मटमैला सा कुर्ता था, वाइट कलर का कुर्ता मटमैला हो गया था। एक आदमी पहुंच गया एक थाने में और थाने में बोला कि हमारे गांव से एक आदमी का बैल चोरी हो गया है और थानेदार साहब रिपोर्ट नहीं लिख रहे हैं, कहे नहीं लिख रहे हैं। तो थानेदार ने बोला कि हमारे पास इतना टाइम नहीं है रिपोर्ट लिखने के लिए। तो इन्हें बोला कि ठीक है, आप कुछ ऊपर नीचे लेके कर दीजिए। तो थानेदार ने कहते हैं कि उस ज़माने में शायद बीस रुपये घूस ली थी इनसे, इनसे, इस व्यक्ति से, बूढ़े आदमी से जिसने गंदे कपड़े पहने थे। बाद में जब एफ आई आर लिखी गई तो उस आदमी ने इनको बोला कि चलो यहाँ पर तुम साइन कर दो। तो इन्होंने जेब में हाथ डाला, जेब से एक सील निकाला और लिखा प्रधानमंत्री ऑफ इंडिया चौधरी चरण सिंह। देन उसके बाद में पूरा पूरा थाना सस्पेंड हो गया था कहते हैं। ठीक है, चौधरी चरण सिंह बहुत ही कमाल के इंसान के नेता थे, बहुत कमाल, सच में किसानों के कमाल के नेता थे। एक चौधरी चरण सिंह, एक, एक आपने अगर महेंद्र टिकैत का नाम सुना हो, महेंद्र टिकैत अगर अपनी हुक्का, हुक्का पीते थे बहुत वो, अगर हुक्का लेके दिल्ली में अगर धोखे से रामलीला मैदान में पहुंच जाएं तो फिर क्या अटल बिहारी वाजपेयी या क्या सोनिया गांधी और क्या लाल कृष्ण आडवाणी, सारे के सारे दौड़ के भाग के आते थे, भाई साहब इसको मनाओ, अगर इसका हुक्का चालू हो गया तो आंदोलन हो जाएगा देश में। बहुत बड़े नेता थे कांग्रेस, ये लोग किसके, किसानों के। अगले आते हैं नटवर सिंह साहब। नटवर सिंह बहुत ही शानदार पर्सनालिटी थे, इंडियन फॉरेन सर्विसेज का ऑफिसर थे। One life is not enough, एक जिंदगी इनफ नहीं है। और इनका जब इंटरव्यू था प्रभु चावला के साथ मैंने देखा था, उन्होंने पूछा कि सच में ऐसा है? बोले हाँ, एक जिंदगी में मैं जितना चाहता हूँ मैं कुछ नहीं कर पाया। अगली किताब है गीता रहस्य, बाल गंगाधर तिलक की किताब है गीता रहस्य, जेल में रहकर लिखा था इन्होंने। अगली आती है the candidate, Aniruddha Bhattacharya, Aniruddha Bhattacharya the candidate. Next किताब है संजय बारू की the accidental prime minister. Sanjay Baru प्रधानमंत्री न-, ए, मनमोहन सिंह के मीडिया एडवाइजर थे और इनकी इसी किताब पर फिल्म बनी है दी एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, जिसमें कि अनुपम खेर ने मनमोहन सिंह साहब का रोल प्ले किया है। अ, यकीन मानिए संजय बारू साहब के बारे में जितना दिखाया गया है पूरी फिल्म में, ऐसा लग रहा है कि संजय बारू प्रधानमंत्री के मीडिया एडवाइजर ना होकर उनकी मम्मी हो गए। हर चीज़ पता है भाई साहब। देखिए सरकार में जो मीडिया एडवाइजर होती है उसकी क्या वैल्यू होती है, इतना जान लीजिए कि ये सिर्फ और सिर्फ मीडिया ही टेकल करते हैं और कुछ नहीं। लेकिन जिस प्रकार से फिल्म में दिखाया गया है भाई मत पूछो। ठीक है, अगली आती है अनब्रेकेबल, शानदार किताब है अनब्रेकेबल, मैरी कॉम, नाम सुना होगा आपने। नेक्स्ट किताब आती है कॉफी टेबल, के गिरी प्रकाश की। अगला आता है नीम्स ट्री, राही मासूम रजा। राही मासूम रजा, नीम्स ट्री। राही मासूम रजा कौन है? बस इतना जान लीजिए कि जो महाभारत बनाया गया था पूरा, किसका महाभारत था? जो महाभारत बना था पुराना वाला, उसमें जितने भी डायलॉग्स पूरी जो स्टोरी है वो राही मासूम रजा ने लिखी है। इतना बताने के लिए आपकी काफ़ी है कि राही मासूम रजा कौन थे। अगले आते हैं India a risk, Jaswant Singh. Jaswant Singh को हनुमान कहा जाता है, बीजेपी का हनुमान। जब आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे और Lal Krishna Advani deputy prime minister थे, तो उस टाइम पे जसवंत सिंह, प्रमोद महाजन और यशवंत सिन्हा, इनको आडवाणी जी का और वाजपेयी जी का इतना खास सलाहकार कहा जाता था कि उस टाइम पे कहा जाता कि हिंदुस्तान में पांच प्राइम मिनिस्टर हैं, वाजपेयी, आडवाणी, जसवंत सिंह, यशवंत सिन्हा और मनोज सॉरी प्रमोद महाजन। प्रमोद महाजन कौन है? प्रमोद महाजन बहुत बड़े लीडर थे। धोखे से भी आप इनको राहुल महाजन के पापा मत सोच लीजिएगा, क्योंकि पता नहीं कैसे राहुल महाजन इनका बेटा बन गया, भगवान जाने। अजीब ही भाई साहब आदमी, कम से कम इसको अपने पिताजी की इज्जत का ख्याल रखना चाहिए। अगला नेक्स्ट चलते हैं। Next Dilip Kumar, substance and the shadow. Dilip Kumar का नाम सुना होगा। दिलीप कुमार का ओरिजिनल नाम है यूसुफ खान। यूसुफ खान इनका नाम है। जो दिलीप कुमार आपने सुना होगा, बहुत ही बड़े एक्टर हैं। अगला आता है अ सुटेबल बॉय, विक्रम सेठ, नाम सुना होगा आपने। नेक्स्ट आता है आपका कौन सा? अगला आता है भ्रष्टाचार भारत छोड़ो, Indian first IPS women Kiran Bedi. Kiran Bedi बहुत ही शानदार और बहुत ही होशियार लड़की, किरण बेदी बहुत बहादुर लड़की। Next passage to England, Nirad C Chaudhuri की किताब है। अगली किताब है the rule breakers, Preeti Shenoy, नाम सुना होगा आपने, प्रीति शेनॉय का नाम सुना होगा, द रूल ब्रेकर्स। नेक्स्ट आता है कॉन्स्टिट्यू एन आइडिनेशनल प्रोजेक्ट के लेखक कौन है? Vidyut Chakravarti. Next moving on moving forward a year in office, इसके राइटर कौन है? वर्तमान वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया महामहिम वेंकैया नायडू। नेक्स्ट है पुस्तक 281 एंड बियॉन्ड, इसके राइटर कौन है? आपको पता है कि एक बार ईडन गार्डन में एक मैच हुआ था, ईडन गार्डन जो कोलकाता का ग्राउंड है, वहां पर ऐसा हो गया था कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच चल रहा था, उसमें यह था कि 101% इंडिया वो मैच हारने वाला है, क्योंकि लगभग खत्म था मैच। लेकिन वीवीएस लक्ष्मण और राहुल द्रविड़ खड़े हो गए थे क्रीज पे, बस उसके बाद फिर सब पूरा का पूरा इतिहास बन गया था। इन दोनों ने मैच को भाई साहब क्या कमाल पॉइंट पॉइंट पर लेकर आ गए थे। उसमें राहुल द्रविड़ ने भी अच्छे रन बनाए थे और वीवीएस लक्ष्मण 281 रन बनाए थे। अगली किताब है एल्यूमिनियम द फ्यूचर मेटल, इसके राइटर है तपन कुमार चंद। नेक्स्ट है the English patient, Michael Ondaatje इसके राइटर हैं। अगला है इलेवेंथ आवर, इलेवेंथ आवर, इसके राइटर हैं एस हुसैन जैदी। नेक्स्ट है अहिंसा, अहिंसा की जो किताब है इसके राइटर हैं सुप्रिया केलकर। नेक्स्ट है फ्लाइट्स, फ्लाइट्स के राइटर है ओल्गा टोकरजुक।
Next why I am Hindu, बहुत अच्छी किताब है, इसको पढ़िएगा। शशि थरूर, शशि थरूर की अगर पर्सनल लाइफ को छोड़ दिया जाए तो बाकी ये आदमी है होशियार, इसमें कोई दो मत नहीं है, पढ़ा लिखा आदमी है, ठीक है, इसकी पर्सनल लाइफ अगर हटा दी जाए तो। Next a century is not enough, ये सौरव गांगुली की किताब है। नेक्स्ट आता है घाट्स ऑफ बनारस, बनारस घाट, सच्चिदानंद जोशी की किताब है घाट ऑफ बनारस। अगली किताब आती है I do what I do. पूरी जिंदगी में कुछ पढ़ना चाहे ना पढ़ना, ये किताब जरूर पढ़ लेना, क्योंकि ये जो किताब जिसने लिखा है उसका नाम ही काफ़ी है, Raghuram Rajan. I do what I do, ये किताब पढ़िएगा जरूर, मैंने पढ़ा है इस किताब को, बहुत शानदार बुक। मैं वैसे एक चीज़ बता दूँ, माफ़ करिएगा, इसमें फिफ्टी परसेंट बातें मुझे भी समझ नहीं आई इसमें लिखा क्या गया है, क्योंकि इतना शानदार, इतना होशियार आदमी है, इतने इतने वर्ड्स इसमें लिखे गए कि हर वर्ड को मुझे गूगल करना पड़ रहा था। लेकिन जितना मैंने पढ़ाई अभी तक की उस हिसाब से पचास परसेंट मेरे को किताब सब में आ गई थी। और क्या कहना है, क्या लॉजिक है भाई साहब इस आदमी का ना। नेक्स्ट आती है what happened, sorry what happened, what happened, ये किताब है हिलेरी क्लिंटन की, नाम सुना होगा आपने। अगला आता है the mystery of utmost happiness, ये ऐसी राइटर है, you can not love और you can not, sorry you can love और you can hate but you can not ignore Arundhati Roy. Arundhati Roy हमेशा कंट्रोवर्सी में रहती है, लड़की हमेशा कंट्रोवर्सी में रहती है अपने स्टेटमेंट के द्वारा, लेकिन ये है कमाल की राइटर, अच्छा लिखती है लड़की। नेक्स्ट अगला आता है गांधी इन चंपारण, चंपारण में गांधी जी ने पहला आंदोलन किया था, दीनानाथ गोपाल तेंदुलकर ने इसको लिखा है। नेक्स्ट आता है आपका सिलेक्शन डे, अरविंद अडिगा की किताब है, नाम सुना होगा आपने। नेक्स्ट आता है एग्जाम वॉरियर्स, एग्जाम वॉरियर्स जो किताब है भारत के वीर पुत्र श्री श्री 108 श्री वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की किताब है। इसमें सबसे पहले टफ क्वेश्चन करना है, फिर इजी क्वेश्चन करना है। मान लो आपके एग्जाम में अगर 100 क्वेश्चन आए तो सबसे पहले टफ क्वेश्चन करो, 3 घंटे का पेपर होगा तो 2.5 घंटे आप टफ क्वेश्चन करो, 20 क्वेश्चन, फिर बचे के जो 20-30 मिनट हैं उसमें 10 मिनट रो लो और बचे के 20 मिनट में 5 क्वेश्चन कर लो और फेल होकर एग्जाम में चले आओ। धोखे से भी गलती मत कर देना, धोखे से भी ये आदरणीय प्रधानमंत्री जी की बात मत मान लेना, जिंदगी में कोई एग्जाम नहीं निकाल पाओगे। कभी भी ये मेथड मत अपनाइएगा कि आप पहले टफ क्वेश्चन करें, कभी भी टफ क्वेश्चन एग्जाम में नहीं किए जाते हैं, हमेशा ईजी क्वेश्चन किए जाते हैं। पहले ईजी क्वेश्चन कीजिए एक बार में। मैं कैसे करता था पेपर मैं बताता हूँ। मान लीजिए अगर मेरे एग्जाम में 100 क्वेश्चन हैं, अगर ऑफलाइन पेपर, मैंने ऑफलाइन पेपर ज़्यादा दिए तो ऑफलाइन पेपर का बताऊंगा मैं, तो अगर 100 क्वेश्चन मेरे एग्जाम में है तो मैं क्या करता था कि पहला राउंड में मैं सिर्फ ईजी क्वेश्चन करता था, जो मैं एक बार को देखने में ही क्वेश्चन टिक कर देता था। मैंने क्वेश्चन देखा, एक नज़र में मैंने क्वेश्चन का टिक कर दिया, तो मैं देखता था कि 100 क्वेश्चन में मैं 30-35 क्वेश्चन के आसपास मैं एक नज़र में ही सॉल्व कर देता था। ठीक है, एक ये हो गया। देन उसके बाद में फिर मैं सेकंड नज़र दौड़ाता था पेपर में। उस टाइम पे मैं क्या करता था कि ऐसे क्वेश्चंस करता था जिनको मुझे दो बार पढ़ना पड़ता था, और यहाँ से भी मैं 10-15 क्वेश्चन सॉल्व कर लेता था जो बिल्कुल सही होते थे, 100% सही होते थे।
देन उसके बाद फिर मैं थर्ड राउंड मारता था पेपर में, फिर थोड़ा हल्के वाले टफ क्वेश्चंस करता था जिसमें मुझे दो तीन चार बार दिमाग लगाना पड़े, प्लस माइनस करना पड़े, ये सब करता था। तो टोटल मिला के इस तीन राउंड में इजी इजी क्वेश्चन के राउंड में मैं साठ के आसपास क्वेश्चन कर डालता था। ठीक, मैं यूपीएससी की बात कर रहा हूँ। फिर बचते थे मेरे चालीस क्वेश्चन। उस चालीस क्वेश्चन में ढूंढता था कि ऐसे कौन से क्वेश्चन जहां पर मैं फिफ्टी फिफ्टी के आसपास हूँ। मान लो चार ऑप्शन में मैंने दो ऑप्शन डिलीट कर दिया कि भाई ये तो हो ही नहीं सकता आंसर, अब बचा फिफ्टी फिफ्टी, यार ये दो ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन होगा। तो मैं यहाँ से भी ज़्यादा कोशिश नहीं करता, ज़्यादा तुक्का नहीं मारता था, मैं दो चार छः आठ क्वेश्चन में रिस्क लेता था, क्योंकि मुझे पता है कि यूपीएससी में अगर आप एक सौ पाँच प्लस या एक सौ दस प्लस मार्क्स लेके आते हैं प्री में तो आपका प्री में सिलेक्शन हो जाता है। वैसे जानकारी के लिए बता दूं, यूपीएससी के हंड्रेड क्वेश्चंस में आपको पाँच क्वेश्चन करने में भी पसीना छूट जाता है, लेकिन साठ क्वेश्चन में आपका सिलेक्शन प्री में लगभग कंफर्म होता है। तो ये करना, कभी भी धोखे से भी टफ क्वेश्चन मत कीजिएगा। एक सेलेक्टेड स्टूडेंट होने के नाते और एक टीचर होने के नाते बता रहा हूँ, कभी भी टफ क्वेश्चन मत भेजा। धोखा से भी टफ क्वेश्चन में आपने गए और आपने अगर दो तीन चार टफ क्वेश्चन किए तो एक तो आंसर नहीं आएगा तो वो डिमोटिवेट होकर रोने लगोगे और उसके बाद में टाइम वेस्ट भी भयंकर वाले होगा। उसके बाद फिर आपको सिर्फ नरेंद्र मोदी जी बजा सकते हैं, बाकी आप खुद समझदार हो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। भक्तों से माफ़ी।